Hi everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So paper one में आज हम मेथड्स ऑफ रिसर्च के most important and repeated PYQs आपके लिए लेकर आए हैं। ये सवाल स्टूडेंट्स अपकमिंग examination में एज इट इज पूछे जा सकते हैं, इसीलिए हर एक क्वेश्चन के आंसर के साथ मैं आपको इंपॉर्टेंट एक्सप्लेनेशन भी दूंगी ताकि आसानी से आपके सारे कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर हो जाएं। सो चलिए इसी के साथ फिर सेशन को शुरू करते हैं।
स्टूडेंट्स, Paper 1 में आप सभी को हेल्प करने के लिए Complete course मैं लेकर आई हूं, जिसका न्यू बैच 14 अक्टूबर से स्टार्ट होने वाला है। इस बैच की सबसे खास बात यह है कि इसमें आपको डेली 2 से 3 लाइव लेक्चर्स के साथ एग्जाम से पहले 100% सिलेबस कवर करने की हम श्योरिटी देते हैं। साथ ही स्टूडेंट्स, आपको एक स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप में भी ऐड किया जाएगा, जहां पर आप अपने टीचर से अपने सारे डाउट्स क्लियर कर सकते हो। साथ ही आपको हर क्लास के बाद PDF Notes मिल जाएंगे, जिससे आपको तैयारी करने में और भी ज्यादा हेल्प हो सकती है। फुल सिलेबस मॉक टेस्ट हम आपको देते हैं, जो कि एग्जाम के लेवल के हिसाब से हैं एंड इसमें से as it is questions paper में जरूर पूछे जा सकते हैं। तो आप सभी के साथ यहाँ पर दो व्हाट्सएप नंबर शेयर कर रही हूँ, आप इन पर इजीली कॉल या मैसेज करके कॉन्टैक्ट कर सकते हो। साथ ही फ्री वीडियोस देखनी है तो Global Online app को जरूर डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में आपको लिखना है कोर्स का नाम। जैसे ही हम कंटेंट पर क्लिक करेंगे, आप देखोगे यहाँ पर कि बायलिंगुअल, हिंदी, इंग्लिश अलग-अलग कोर्सेज हैं, जहां पर आपको यूनिट वाइज फोल्डर्स मिल जाएंगे, जो स्टूडेंट्स आपको हेल्प करते हैं फाइनल रिवीजन के लिए। साथ ही आप यहाँ पर देख सकते हो फुल सिलेबस मॉक टेस्ट के साथ आपको हम सभी स्टेट्स के PYQs explanation के साथ प्रोवाइड करवाते हैं, ताकि आप सबकी रिविजन बहुत आसानी से होती रहे। तो ये एक ऐसा कोर्स है जो कि कम समय में आपको एग्जाम में अच्छा स्कोर करने में जरूर मदद कर सकता है।
करने से पहले आपको पूरा सिलेबस पता होना चाहिए। सो रिसर्च एप्टीट्यूड यानी कि शोध अभिवृत्ति का ये पूरा सिलेबस है एंड हमारा आज के सेशन में हम शोध पद्धति के जितने भी टाइप्स हैं उनको डिटेल में पढ़ेंगे। इसी के साथ सबसे पहला क्वेश्चन हमारा है, quantitative research is also called, यानी कि मात्रात्मक अनुसंधान को भी क्या कहा जाता है। अब देखो, जब भी हम लोग क्वांटिटी की बात करते हैं, इसका मतलब है हम यहाँ पर नंबर्स की बात कर रहे हैं। अगर ये चीज आप समझ गए तो आपके लिए क्वेश्चन बहुत आसान हो जाएगा। ओके, सो ऑप्शंस हैं एंथ्रोग्राफिक अप्रोच यानी कि नृवंश विज्ञान दृष्टिकोण, अनस्ट्रक्चर्ड अप्रोच असंरचित दृष्टिकोण, डिस्क्रिप्टिव अप्रोच वर्णनात्मक दृष्टिकोण और स्ट्रक्चर्ड अप्रोच यानी कि संरचित दृष्टिकोण। सो, यहाँ पर देखो क्वांटिटेटिव मैंने आपको बताया कि नंबर्स के साथ काम किया जाता है, किसी की भी क्वांटिटी। अब जैसे मेरे पास मान लीजिए कि 5 बॉटल्स है, तो इसका मतलब ये क्या है कि हम क्वांटिटी की बात कर रहे हैं, इसकी क्वांटिटी 5 है। Okay, so quantitative research basically एक स्ट्रक्चर्ड अप्रोच होता है, संरचित दृष्टिकोण होता है।
इसको याद रखने का एक ट्रिक मैं बताती हूँ। देखो, जो भी नंबर्स हम यूज करते हैं, कभी भी आप कुछ पढ़ रहे हो, आप नंबर्स लिख रहे हो, तो हमेशा आपको पता होता है ना कि वन टू थ्री फोर फाइव एक सीक्वेंस में ही रहता है, एक प्रॉपर इसका स्ट्रक्चर ही होता है जो हमने बचपन से पढ़ा है। कभी आपने नंबर्स ऐसे लिखे हैं वन टेन टू फोर फाइव सिक्स ऐसे पढ़े हैं? कभी भी नहीं पढ़े होंगे। सो, जब भी हम नंबर्स की बात करते हैं, जब भी हम क्वांटिटेटिव रिसर्च की बात करते हैं, तो directly go for structured approach. Okay, and इसके अलावा हमारे पास एक और मेथड होता है क्वालिटेटिव। क्वालिटेटिव क्या करता है? क्वालिटी बताता है किसी चीज की, और क्वालिटेटिव हमेशा अनस्ट्रक्चर्ड अप्रोच होता है। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में ऑलरेडी पूछा जा चुका है एंड क्वालिटेटिव का अगले एग्जाम में पूछा जा सकता है। ओके, अब कभी भी अब कभी भी अगर हम लोगों से मैथमेटिकल मॉडल या मैथ से रिलेटेड परिकल्पना की बात की जा रही होगी क्वेश्चन में, तो आपने बिना सोचे समझे क्वांटिटेटिव पे क्लिक कर देना है, क्योंकि क्वांटिटेटिव का मतलब होता है हमेशा नंबर्स के साथ जुड़ा हुआ। Okay, next question is the research stream of immediate application is conceptual research, action research, fundamental research या एम्पेरिकल रिसर्च। यानी कि जो तत्काल आवेदन की अनुसंधान धारा होती है वो किस पे डिपेंड करती है, वो किसके ऊपर आधारित होती है। देखो, ये हमने बेसिक क्वेश्चंस वाले या बेसिक थ्योरी वाले सेशंस में भी पढ़ा था। एक ऐसा रिसर्च इसमें पूछा गया है, एक ऐसा रिसर्च इसमें पूछा गया है जिसको हम अगर एकदम से प्रॉब्लम हो रही है, हमें कहीं पर हम फंस चुके हैं, तो इमीडिएटली उसको इस्तेमाल किया जा सकता है, इमीडिएटली उसको यूज किया जा सकता है। ओके, तो ऐसा कौन सा रिसर्च है? ऐसा रिसर्च होता है सिर्फ और सिर्फ एक्शन रिसर्च। अब देखो, कई बार ऐसा होता है ना कि कोई प्रॉब्लम में फंस जाते हैं तो हमें उस वक्त जरूरी नहीं, जरूरत नहीं होती, उतना समय नहीं होता कि हम सोचें, किसी को कॉल करें। हमें क्या करना होता है, एकदम से कुछ एक्शन लेना होता है, चाहे फिर वो एक्शन हमें एंड तक पहुंचाए या किसी नुकसान में पहुंचाए, वो उसके रिजल्ट की अलग बात रहती है। लेकिन कभी भी तत्काल अगर हमें कुछ करना हो तो हमेशा हमें हेल्प करता है एक्शन रिसर्च। ठीक है, एक्शन रिसर्च क्या होता है? साइक्लिक होता है नेचर में, यानी एक सर्कल के फॉर्मेट में ये काम करता है। एंड एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है कि एक्शन रिसर्च के कितने स्टेप्स होते हैं। सो इसके चार स्टेप्स होते हैं। कौन कौन से? प्लान, Act, observe and reflect. तो ये जो चार फेजेस हैं ये इस तरीके से घूमते हैं, प्लान, एक्ट, ऑब्जर्व, रिफ्लेक्ट, फिर से plan, act, observe, reflect. So इस तरीके से एक्शन रिसर्च हमेशा यूज होता है। ओके, आई होप ये क्वेश्चन भी आप समझ गए हो। स्टूडेंट्स, अगर आपको ये सेशन पसंद आ रहे हैं आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा एंड uh, आप चाहते हो कि कंटिन्यू करूँ इस सीरीज को तो भी आप मुझे जरूर कह सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, In which of the following research paradigms the focus of concern is on interpreting reality in terms of participants' perspective? यानी कि निम्नलिखित में से किस शोध प्रतिमान में चिंता का विषय प्रतिभागियों के परिप्रेक्ष्य के संदर्भ में वास्तविकता की व्याख्या करना है। तो कौन सी वो रिसर्च ऐसी है जो कि वास्तविकता की व्याख्या करने के लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है? ओके, सो आंसर पे जाने से पहले आप सभी स्टूडेंट्स को मैं एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देना चाहती हूँ। देखो, इस क्वेश्चन में कुछ कीवर्ड्स हैं। जब ये लिखा है इंटरप्रेटिंग रियलिटी, यानी कि वास्तविकता की व्याख्या करने की जब भी हम बात करते हैं तो हमेशा एथनोग्राफिक रिसर्च ही सही आंसर होता है, नृवंश विज्ञान अनुसंधान ही सही रिसर्च होता है। ओके, अब देखो यहाँ पर एथनोग्राफिक रिसर्च क्या होता है, एक बहुत इंपॉर्टेंट मेथड होता है, बहुत इंपॉर्टेंट अप्रोच होता है रिसर्च का, जिसको कि बेसिकली कहाँ पर यूज किया जाता है, इसको क्वालिटेटिव रिसर्च में यूज किया जाता है। अब दो चीजें हमने पढ़ी थी फर्स्ट क्वेश्चन में, क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव मेथड्स। अगर आप ये दो मेथड्स को अच्छे से समझ जाते हो और इसके अंदर कि क्वालिटेटिव के अंदर कौन-कौन से मेथड्स आते हैं, क्वांटिटेटिव के अंदर कौन-कौन से मेथड्स आते हैं, ये मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। अगर ये चीजें आप अच्छे से समझ जाते हो तो आपको क्वेश्चंस को सॉल्व करना बहुत आसान हो जाएगा। सो, अगर आप ये समझ चुके हो कि इंटरप्रेटिंग रियलिटी यानी कि वास्तविकता की व्याख्या करने की बात की गई है तो एंथ्रोपोजेनिक रिसर्च होगा, जो कि डायरेक्टली एक क्वालिटेटिव रिसर्च का ही मेथड है। ये रिसर्च को बहुत ज्यादा डीप में, बहुत ज्यादा गहराई से करने में विश्वास रखता है। इसमें जो भी नेचुरल एनवायरनमेंट है उसको बहुत अच्छे से ऑब्जर्व किया जाता है, फिर इसके रिजल्ट्स पर ध्यान दिया जाता है। ओके, अगला क्वेश्चन है, A college teacher does research with a view to depict the reality situations relating to home condition of students and hostels provided for.
ओके, सो बहुत आसान क्वेश्चन है, इसको अच्छे से देखिए। So which of the following research format will be helpful to do so? Okay, so देखो बिल्कुल एक रियल लाइफ की सिचुएशन यहाँ पर दी गई है जिसमें कॉलेज टीचर को रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है एक रिसर्च करने की। अब उनको रिसर्च क्या करना है, उनको रियलिटी सिचुएशंस देखनी है, वास्तविक स्थितियों को चेक करना है किसी स्टूडेंट के होम की कंडीशन को लेकर के एंड जो उनको हॉस्टल प्रोवाइड करवाया गया है उसकी कंडीशंस को देख करके रिसर्च करनी है। तो ऐसे केस में जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रिसर्च होता है वो होता है पार्टिसिपेशन ऑब्जर्वेशन बेस्ड रिसर्च, यानी कि प्रतिभागी अवलोकन अवधारित अनुसंधान। एक जो उसमें पार्टिसिपेट कर रहा है यानी कि जो स्टूडेंट है, कोई एक ऐसा स्टूडेंट जिसको हम एग्जाम्पल के रूप में ले रहे हैं, उस स्टूडेंट को अच्छे से ऑब्जर्व करेंगे, फिर उनकी कंडीशन को हम समझने की कोशिश करेंगे ऐसे केस में। सो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री। अगला क्वेश्चन है असर्शन रीजन बेस्ड। असर्शन प्रकार के क्वेश्चंस में आपको क्या करना होता है, in order to bridge the gap between theory and practice both fundamental and applied applied research formats have to be promoted. Okay, so इसमें देखो ये कहा गया है कि अगर हमें थियोरी, किसी चीज की थियोरी भी पढ़ाई जाती है, आपको प्रैक्टिकल भी करवाया जाता है, दोनों चीजों के बीच में अगर हमें गैप जो है वो उसको चेक करना है, फंडामेंटल और अप्लाइड रिसर्च दोनों के फॉर्मेट में इसको प्रमोट किया जा रहा है, ऐसा इधर कहा गया है। इसका कारण ये कहा गया है कि फंडामेंटल रिसर्च हमेशा थियोरी के ऊपर फोकस करता है and applied research directly practical चीजों पर फोकस करता है। तो डायरेक्ट मैंने क्वेश्चन आपको समझा दिया, करेक्ट आंसर है कि रिसर्च, इस क्वेश्चन में असर्शन और रीजन दोनों सत्य हैं एंड इसका एक्सप्लेनेशन भी बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है university department plans to undertake a study wherein attitude, value and biases of teachers and students are to be probed with an eye on disclosing their pattern of adjustment. ठीक है, सो यूनिवर्सिटी का एक डिपार्टमेंट है जो कि प्लान कर रहे हैं कि हमें एक रिसर्च करनी है जिसमें हम स्टूडेंट्स के और टीचर्स के आ, किसी चीज को लेकर के क्या दृष्टिकोण है, क्या वैल्यू देते हैं वो किसी चीज को, उन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए वो कैसे एडजस्ट करते हैं लेवल पर, इस तरह की रिसर्च के लिए कौन सा मेथड बेस्ट रहेगा। सो करेक्ट आंसर है हमारे पास case study method and ethnographic method. यहाँ पर स्टूडेंट्स एक होमवर्क क्वेश्चन मैं आपको ये दे रही हूँ, इसका आंसर मेरे प्रीवियस वीडियोस में मिल जाएगा या फिर गूगल पे सर्च कीजिए क्योंकि जरूर एग्जाम में क्वेश्चन आता है। तो एथ्रोपोजेनिक तो हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं कि आपका क्वांटिटेटिव होता है, ठीक है। अब बताइए कि केस स्टडी मेथड क्वालिटेटिव है या क्वांटिटेटिव है, कमेंट करके आंसर बताइएगा, आप सही हो या गलत हो वो मैं आपको रिप्लाई कर दूंगी।
अगला क्वेश्चन है, below are given two sets, जिसमें एक तरफ रिसर्च मेथड्स है, दूसरी तरफ डेटा कलेक्शन के टूल्स दिए गए हैं। Experimental method, ex post, descriptive and historical method. Historical मतलब हिस्ट्री, जो चीजें ऑलरेडी हो चुकी हैं। अब हिस्ट्री, हिस्ट्री की बुक पढ़ते हो, उसके लिए किसी को कोई रिसर्च करने की जरूरत होती है? हर एक आम आदमी को नहीं होती। उसमें ऑलरेडी हमारे पास सोर्सेज होते हैं, हमारे पास ऑलरेडी डेटा होता है प्राइमरी और सेकेंडरी। सो डी को हम फर्स्ट के साथ मैच करेंगे, इस अकॉर्डिंग हमारा option number C and option A गलत हो गया है। इसके बाद देखो, एक्सपेरिमेंट जब भी किए जाते हैं तो एक टेस्ट होता है। आप लोगों ने लैब में एक्सपेरिमेंट किए हैं तो आप कुछ ना कुछ चीजें उसमें टेस्ट कर रहे होते हो। सो फर्स्ट को हम थर्ड से मैच कर देंगे, फर्स्ट को थर्ड से मैच कर देंगे, डी को फर्स्ट से मैच कर देंगे। एक्स पोस्ट फैक्टो होता है कि कोई इंसिडेंट अगर एक बार हो गया है और उस इंसिडेंट के बाद फिर हम, हमें पता चल रहा है और उसके बाद फिर हम उसके लिए रिसर्च कर रहे हैं, तो वो होता है typical characteristic test. And descriptive, किसी चीज को डिस्क्राइब कब किया जाता है, डिस्क्रिप्टिव सर्वे मेथड होता है क्वेश्चनर। सो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। ये जितने भी मेथड्स हैं इनकी थ्योरी मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप देख सकते हो। The study of why does stressful living result in heart attack, इसमें कहा है कि तनावपूर्ण जीवन जो लोग जीते हैं उनको हार्ट अटैक, दिल का दौरा आने के ज्यादा चांसेस होते हैं। ये कौन सी रिसर्च ने कहा है? ये एक्सप्लेनेटरी रिसर्च ने कहा है, व्याख्या की है, यानी कि बहुत से लोगों को हार्ट अटैक आ रहे थे मान लीजिए, तो फिर उसके बाद उन्होंने रिसर्च किया कि कौन सी एज के लोगों को अभी बहुत हार्ट अटैक आ रहा है, फिर उन सभी लोगों की जो डेली रूटीन है उस पर रिसर्च किया गया, उनका क्या शेड्यूल रहता था, क्या उनके ईटिंग हैबिट्स रहते थे, कैसे वो खाते पीते थे, वो सब चीज़ों पे रिसर्च की गई और फिर उसको एक्सप्लेन किया गया कि ये कारण है अगर वो तनावपूर्ण जीवन जी रहे थे जिसके कारण उनको हार्ट अटैक हुआ था। A researcher attempts to evaluate the effect of method of feeding on anxiety proneness of children. इसमें कहा है एक शोधकर्ता बच्चों की चिंता प्रवणता पर भोजन की विधि के प्रभाव का मूल्यांकन करने का प्रयास करता है। इसमें कौन सा मेथड सबसे अच्छा है? तो इसमें एक्स पोस्ट फैक्टो मेथड है। अब देखो मैंने क्या बताया कि कोई इंसिडेंट हो चुका है, कुछ प्रॉब्लम में हम फंस चुके हैं, उसके बाद हम उस पर रिसर्च कर रहे हैं। सो, इसमें क्या हुआ, इस केस में एक बच्चा ऑलरेडी एंजाइटी हो चुकी है उनको, वो परेशान, बहुत कंफ्यूज और ऐसे मेंटली डिस्टर्ब रहने लग गया है, वो ऑलरेडी उस कंडीशन में जा चुका है। उसके बाद हम उस चीज पे रिसर्च कर रहे हैं कि ये हुआ क्यों था, तो वो होगा ex post facto method. Okay, so इस तरीके से चीजें आपको याद रखना आसान हो जाती हैं। एंड आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, एक तरफ इंटरव्यू के टाइप्स दिए हैं जो कि रिसर्च में मदद करते हैं और दूसरी तरफ उसके मीनिंग दिए गए हैं। स्ट्रक्चर्ड, अनस्ट्रक्चर्ड, यहाँ पर आएगा आंसर्ड, ठीक है, इसको यहाँ पर लिखना है। फोकस्ड और क्लिनिकल इंटरव्यूज। सो इधर डायरेक्टली देख लेते हैं। स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू होते हैं प्री डिटरमाइंड, एक क्वेश्चंस होते हैं जो कि पहले से डिटरमाइन किए गए होते हैं, वो एक स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू होता है। अनस्ट्रक्चर्ड होता है जो कभी भी ले लिया जाता है, वो बहुत फ्लेक्सिबल होता है। फोकस्ड इंटरव्यू होते हैं, किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन पे या पैटर्न पे उसमें ध्यान दिया जाता है। एंड क्लिनिकल इंटरव्यूज होते हैं जिसमें किसी एक पर्सन की व्यक्तिगत जीवन का अनुभव उनसे पूछा जाता है। ओके, सो आज हमने मेथड्स ऑफ टीचिंग के टेन क्वेश्चंस के साथ लगभग हर एक प्रकार को डिस्कस कर दिया है। आई होप आपको ये सेशन पसंद आया है। अगला टॉपिक क्या चाहते हो या कोई भी डाउट अगर आपको यहाँ पर रह गया है, कुछ भी डाउट, कोई भी क्वेरी माइंड में आपके चल रही है, बेझिझक मुझे कमेंट करके बता दीजिए। So thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.